हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Neries में locomotion की चर्चा करेंगे। Neries अपने पार्श्वपादों को एक पतवार के समान हिला करके तरंग उत्पन्न करता है। जैसा कि हमने आपको बताया कि Neries में पैरापोडिया के द्वारा locomotion होता है और तरंग जो उत्पन्न होती हैं उसके बाद में बिल में जलधारा एंटर करती है, प्रवाह होता है, जिससे यह निरंतर भोजन और श्वसन हेतु O2 की प्राप्ति करती रहती है। तो हम ये कहेंगे कि पानी की धाराओं के साथ ही ऑक्सीजन इसमें एंटर करती है और उसी ऑक्सीजन को ट्रैप इनके द्वारा किया जाता है। इसका अर्थ ये है कि ये जल की धाराओं के साथ ही इन व्यवस्थाओं को संपन्न कर सकती है और पक्ष्माभी होने के कारण, सिलियरी होने के कारण अपने बिल के बाहर बार-बार आकर के शिकार की खोज में तैरती है। तो जैसे ही जलधाराएँ अंदर एंटर करती हैं, प्रवेश करती हैं, तो इसके साथ-साथ ये बिल के बाहर बार-बार आकर के शिकार की खोज में तैरती है। समुद्री जल में Neries दो प्रकार के गमन करती है। पहला है क्रॉलिंग, यानी कि रेंगना इसको हिंदी में कहते हैं। तो समुद्र पर जल के पैंदे में स्थित किसी ठोस आधार की सहायता से ये अपना जो मूवमेंट है वो करती है और इसमें पैरापोडिया चप्पू के समान काम करता है और इसमें दो एक्टिविटीज़ होती हैं, दो क्रियाएँ इसमें संपन्न होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अपन बात करेंगे इफेक्टिव स्ट्रोक और उसके बाद रिकवरी स्ट्रोक। इसमें दो तरह से इसमें के काम करता है। तो प्रभावी निश-, निस्यंदन की बात करें तो इसमें पार्श्वपाद की जो गति है वो आगे से पीछे की ओर होती है। आगे से पीछे ओर की एक मतलब ये होता है कि इसमें पानी को पीछे धकेला जाता है और इस समय ऐसी कुलम फैल जाता है जिसमें पार्श्वपाद नीचे की ओर घूम जाते हैं और गमन सतह के संपर्क में आ जाते हैं। इस तरह का एक स्ट्रक्चर इसमें तैयार हो जाता है, जैसा कि आपको पैरापोडिया के डायग्राम में रिप्रेजेंटेशन हो रहा है। तो हम इसको देखेंगे तो हम पाएंगे कि डोर्सल सिरस इसमें ऊपर की साइड में एक संरचना होती है और उसके नीचे वेंट्रल सिरस पाया जाता है, यानी कि वो बाहर है, एक स्ट्रक्चर है। और ये जो ब्रुश लाइक की संरचना आपको दिखाई दे रही है, ये नोटो और न्यूरो चैट इसको कहेंगे। बीच में ये काफ़ी कठोर भाग जो दिखाई दे रहा है वो एसिकुलम के नाम से जाना जाता है। और हम न्यूरोपोडियम और नोटोपोडियम इसको दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। दो भाग हैं इसके और साथ में ये एसिकुलर मसल्स भी इसके साथ जुड़ी हुई है। तो एक, एक स्ट्रक्चर है ये पूरा, एक संरचना इसकी इस तरह से बनती है कि इसका जो एसिकुलम है, ये वाला जो पार्ट है, ये फैल जाता है, ये चारों तरफ फैल जाता है और फैल करके इसमें पार्श्वपाद जो होते हैं पैरापोडिया वो नीचे की तरफ आ जाते हैं और घूम जाते हैं और गमन सतह के कांटेक्ट में आ जाते हैं, जिससे उसको तैरने में आसानी हो जाती है। दूसरा है रिकवरी स्ट्रोक। इसमें पार्श्वपाद की गति पीछे से आगे की ओर होती है, यानी रिवर्स डायरेक्शन में ये रिकवरी स्ट्रोक होता है और पीछे से पैरापोडिया अपनी पूर्व स्थिति में आ जाते हैं और पैरापोडिया को सिकोड़ लिया जाता है, जिससे पार्श्वपाद उठा लिए जाते हैं और आगे की ओर गति करते हैं। तो रिकवरी स्ट्रोक में हमने देखा कि ये जो होते हैं गति पीछे से आगे की ओर होती है इसमें। तो पीछे से जो पैरापोडिया हैं वो अपनी जो रिकवरी करते हैं, रिकवरी का मतलब ये होता है कि पूर्व स्थिति में ये आने का प्लान है इनका, और पैरापोडिया को सिकोड़ लिया जाता है और गति आगे की ओर बढ़ जाती है, उठा लेते हैं पार्श्वपाद को। तो पार्श्वपाद के पैरापोडिया के स्पंदन के दौरान शरीर के एक तरफ के सभी खंडों के पार्श्वपाद एक ही प्रकार का आघात करते हैं। ये एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है यहाँ पे कि पैरापोडिया के स्पंदन के दौरान शरीर के एक तरफ के सभी खंडों के पार्श्वपाद एक ही प्रकार का आघात करते हैं, किंतु किन्हीं खंडों के दूसरी ओर के पार्श्वपाद में विपरीत प्रकार का आघात होता है। अर्थात एक ही खंड के दोनों ओर के पार्श्वपादों में अल्टरनेशन, अल्टरनेट क्रम में ये locomotion इसमें होता है। तो ये एक इसमें इम्पोर्टेंट यहाँ पर एक चर्चा इस बात की है कि ये एक विशेषीकृत प्रकार का गमन माना गया है। दूसरी प्रक्रिया की बात करेंगे तो यहाँ पर स्विमिंग की एक बात अपन कर सकते हैं कि ये स्विमिंग का एक पार्ट इसमें होता है। Neries जल में सक्रिय रूप से तैरती है और इस क्रिया में पैरापोडिया गति के साथ साथ शरीर में उपस्थित पेशियों पेशियों द्वारा तरंग गति उत्पन्न करते हैं, यानी कि इसमें मूवमेंट होता है और तरंग उत्पन्न होती हैं, जो कि अनुदैर्ध्य मसल द्वारा उत्पन्न होती हैं। लॉन्जिट्यूडनल मसल्स इसमें होती हैं, मसल इसमें रोल प्ले करती हैं और फ्लूइड भी इसमें रोल प्ले करता है स्विमिंग में, और सीलोमिक फ्लूइड जो होता है वो इसमें रोल प्ले करता है, जो कि अनुदैर्ध्य मसल्स द्वारा उत्पन्न होती है। अनुदैर्ध्य पेशी उस समय संकुचित होती हैं, कॉन्ट्रैक्शंस और रिलैक्सेशन का है तो संकुचित होती हैं, और जब उसी तरफ के पैरापोडिया आगे की तरफ गति करते हैं तो उस समय शिथिल हो जाते हैं। जब पार्श्वपाद पीछे की ओर जाते हैं तो शरीर की पेशियों के अतिरिक्त सहयोग से जंतु तेजी से आगे बढ़ता है। तो पीछे और आगे इसके बढ़ने की जो प्रक्रिया में मसल्स इसमें एक बहुत अच्छा रोल प्ले करती हैं, जिसको स्विमिंग कहते हैं। जिस तरह से तैराक तैरते हैं उसी तरह से इनमें भी एक बल लगता है और उस बल के द्वारा ये फोर्स के द्वारा तैरते हैं, जो कि मसल्स द्वारा लगाया जाता है। इस क्रिया को कंट्रोल करने के लिए सीलोमिक फ्लूइड, सीलोमिक फ्लूइड इसमें इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। पार्श्वपाद की पेशियां और ऑब्लिक जो गति है, तिर्यक गति है, वो भी इसमें पाई जाते हैं। तो दोनों तरह से इसको अपन समझ सकते हैं कि ये एक प्रकार का स्पष्ट गति करने के लिए इसमें कोलैबोरेशन इन तीनों चारों का होता है, सीलोमिक फ्लूइड का, पैरापोडिया का, मसल्स का और तिर्यक गति जो होती है, तिर्यक मसल्स भी हैं। साथ ही प्रगुह्य द्रव, प्रगुह्य माने सीलोमिक फ्लूइड, पार्श्वपादों के खोखले भाग तीव्रता से भेजा जाता है। खोखले भागों में इसको आ, स्पेशल तरीके से तुरंत फिल किया जाता है। प्रगुह्य द्रव जो होता है वो पैरापोडिया के जो खोखले भाग हैं उसमें तीव्रता से भेजा जाता है, जिससे पार्श्वपाद में ताकत उत्पन्न होती है, फोर्स उत्पन्न होती है, बल उत्पन्न होता है और तैरने के लिए आ, एक मूवमेंट होता है जो कि तैरने में मुख्य भूमिका निभाता है। तो ये एक स्विमिंग की जो प्रक्रिया है उसमें पैरापोडिया के साथ साथ दूसरे जो स्ट्रक्चर्स हैं वो भी अपने रोल को प्ले करती हैं। तो बच्चों हमने जाना कि इसमें Neries में जो तैरने की प्रक्रिया है उसके साथ साथ क्रॉलिंग भी उसमें होता है, तैरना भी होता है और क्रॉलिंग की प्रक्रिया में इफ़ेक्टिव स्ट्रोक और रिकवरी स्ट्रोक भी इसमें साथ साथ होते हैं। तो सिंपली हमने ये जाना कि वाटर के साथ, पानी के साथ ही ये सारी प्रक्रियाएँ कर सकते हैं, क्योंकि पैरापोडिया जो काम करेंगे वो किसी न किसी मीडियम में, माध्यम में काम करेंगे और इसमें जल एक निश्चित रूप से एक बहुत बड़ा माध्यम इसके सामने प्रस्तुत है। नेक्स्ट अपन आगे के वीडियोस में फुट locomotion की बात करेंगे और फुट लो, locomotion पाइला में होता है, जो रेंगने, बिल बनाने, तैरने के काम में लिए जाते हैं। Thank you.